जब मैंने मेरी बियार की डिगरी कम्प्लीट की थी बैचलर अफ आर्किटेक्चर की तो मेरा माइंड बहुत किलियर था कि मुझे पहले कुछ टाइम के लिए जौब करनी है उसके बाद मैं अपना फर्म उपन करने का देखूंगा या फिर अपना कोई खुद का काम करूंग तो यह मेरी माइंड में बहुत किलियर था लेकिन जब मैंने कम्प्लीट के आकने चाहिए तो मैंने मेरे फ्रेंड्स को अबजर्व किया और मुझे एक प्रॉब्लम फाइंड आउट हुई जो मैंने आबजर्व किया वो में को यह परचला कि हर किसी के माइंड में अपनी- जैसे बहुत सारे स्टूडेंट से जो यह सोच रहे थे कि उनको बियार के बाद सेलरी थोड़ी ज़ादा चाहिए तो क्या वो मान के चलते हैं कि बियार करने के बाद आपको इनीशली जो सेलरी होती है वो ज़ादा अच्छी नहीं लग दी डीसेंट सेलरी होती है बहुत ज़ादा अच्छी नहीं होती है तो बहुत सारे स्टूडेंट थे जिनकों की एमार्क करना था ताकि उनकी सेलरी ज़ादा बढ़ सके या उनको थोड़ा स्पेसलाइज होना है या उनको थोड़ा फोकस होना है या बहुत सारे स्टूडेंट उनी में मेरे friends थे जो की कह रहे थे कि मुझे MBA करना है और बहुत सारे ऐसे थे जिनकों की BR करके ही ज़्यादा पैसे कमाने हैं लेकिन job से सबसे पहले बात करते हैं जब आप MBA का सोचते हो तो आप यह मान के चलिए कि आप बैचलर अब बैचलर आप कर चुके हो और आप MBA की तरफ जा रहे हो मीन्स Master's in Business Administration की तरफ जा रहे हो इसका मतलब यह है कि आप Architecture की Degree अलरेड़ी देख चुके हो Architecture वर्ल्ड अलरेड़ी देख चुके हो अब आप business world देखने जा रहे हो तो आपका जो vision होगा ना वो थोड़ा broad हो जाएगा आपका जो spectrum होगा वो थोड़ा सा broad हो जाएगा आप थोड़ा सा जाधा exposure लेने की कोशिश कर रहे हो architecture plus business तो आपका जो vision है वो थोड़ा broad होगा लेकिन जब हम यह decide करते हैं कि मुझे MR करना है master sin architecture ही करना है किसी एक particular niche में तो हम थोड़े से focused हो जाते हैं ठीक है मतलब एक तरफ आप broad हो रहे हो और एक तरफ आप focused हो रहे हो एक particular niche की तरफ आप जा रहे हो यह इस चीज को समझने का सबसे best तरीका है कि आप broad और एक तरफ focused हो रहे हो अब इस तरीकों में क्या चीज़े आपको रखनी चाहिए क्या नहीं रखनी चाहिए कैसे आपको आगे find out करने है कौन से colleges लेने हैं कौन से नहीं लेने हैं इनके उपर हम इस वीडियो में बात करेंगे सबसे पहले बात करते हैं कि जब आप MBA की तरफ जाते हो broader spectrum की तरफ जाते हो अपने exposure को जाधा लेना चाहते हो तो आपको ये चीज़ तब करनी चाहिए जब आपके मान के चलें कि आपको high paid salary चाहिए high paid job चाहिए जिसम बोलते हैं आप salary oriented जादा हो और आप job oriented जादा हो और आपका mind जो है न वो business की तरफ जाता है किस तरफ जाता है business की तरफ जाता है मतलब अच्छा कि आपने knowledge ले ली है लेकिन फिर भी आपको लगता है कि ये चीज़े में को business पे implement करनी चाहिए या थोड़ा सा इनको use करते हुए मैं business में जाना चाहता हूँ आपका mind अभी भी आपको business की तरफ लेके जाना चाहता है या फिर आप अभी भी salary को लेके जादा सोचते हो या आप job oriented थोड़े जादा हो तब आपको ये MBA जो है वो करना चाहिए क्योंकि इससे आपको exposure मिल जाएगा इससे आपको salary जादा मिल जाएगी कह सकते हैं आपके job satisfaction मिल जाएगा और business like minded person के लिए ये चीज़े होती है लेकिन जब हम बात करते हैं masters की masters in architecture में एक specialization चुनना होता है चाहे तो आप urban चुन लो मतलब ये particular particular depend होता है कि आप किस जगह पर क्या ले रहे हो कुछ लोग sustainability लेते हैं कुछ लोग green architecture लेते हैं कुछ लोग urban लेते हैं तो ये अपने अपने निशिज होते हैं कि आपको masters किस चीज में करनी है तो अगर आप ये मान के चलते हो कि आपको academically दुनिया देखनी है academically मतलब academically मतलब कि आपको teacher बनना है in future professor बनना है या कोई चीज की research करनी है या आपको आकरचा के अंदर और ज़्यादा एक particular निश्च को और ज़्यादा जानना है जिसमें कि आपका interest है तो आप academically जाते हो जिसे हम बोलते हैं और focused होते हो मैंने इतना पढ़ लिया मुझे एक particular चीज को ज़्यादा focus करना है ज़्यादा पढ़ना है और उसके बाद मैं आगे serve करूँगा इस country को country को serve करोगे अपना या तो firm कोलगे या job करके आप serve करोगे उस case में ज़्यादा तर आपको salary oriented नहीं होना पढ़ता आप salary को ज़्यादा लेके मच चलो कि आपको MR इसले करना चाहिए कि मुझे मेरी salary बढ़ जाएगी नहीं आपकी salary initially high हो जाएगी लेकिन इतनी नहीं होती जितना कि आप compare करोगे MBA से तो अगर आपको MR करना है तो आप exposure के लिए जाओ मतलब कि या तो आप MR कर लो बाहर countries में abroad में जाके या फिर आप एक particular niche लेके आपको उसको serve करना है आपको उसको पढ़ने में interest आ रहा है आपकी creativity उसमें दिख रही है तो आप इसले करो या आपको वो पढ़ाना है in future colleges में universities में आपको teacher बनना है professor बनना है तो इसलिए आप करो मतलब थोड़ा सा आप उसमें और focused हो रहे हो तो focused के तरीके से सोचो एक का था broader spectrum और आपका था focus तो आपको focused के तरह सोचना है लेकिन वहीं पर ही कुछ तीसरे type का doubt आता है और वो आता है कि मुझे बियार करके ही पैसा ज़्यादा कमाना है तो क्या करें क्योंकि generally 15 से 20 के बीच में salary मिलेगी अगर आप किसी architecture firm में जाते हो बियार करने के बाद और आपको salary थोड़ी ज़्यादा चाहिए तब आप क्या करो तब आपके लिए एक industry है इसी के अंदर ही आती है और वो है BIM industry इसके उपर मैं already 5 वीडियो बना चुका हूँ BIM का जो full form है वो है building information modeling थोड़ा सा brief दे रहा हूँ इस वीडियो के अंदर building information modeling आप उस industry में जा सकते हो उस industry के आपको software सीखने पड़ेंगे जैसे की rabbit, rhino, grasshopper या आप चाहो तो parametric design की तरफ जा सकते हो तो यहाँ पर जब आप इन software को सीख जाते हो 3ds max सीख जाते हो तब आपकी skill set आपने generate कर लिए और उस skill set को आप इन industry में जाके जब आप job find out करने की कोशिश करोगे तो आपको salary hike मिल जाएगी मतलब यहाँ पर आपको salary ज़ादा देखने को मिल जाएगी एक BR की एवे student को अगर salary ज़ादा चाहिए तो वो या तो parametric design या फिर beam industry की तरफ जाए तो वो ज़ादा better रहता है मैंने अभी तक जो अपने perspective से जो observe किया है मैं बस आपको वो बता रहा हूँ साथी साथ अगर आपको MR करना है तो आपको ये ध्यान रखना ज़रूरी है कि आप जिस भी college को choose करो क्योंकि MR करने के लिए आपको college choose करना पड़ेगा पर faculties अच्छी हो जो कि आपको exposure दे सके ये दो बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है नहीं तो आप end up होगे एक बेकार से MR करके मतलब कि आपको ना exposure होगा ना कुछ होगा बस आपको degree मिल जाएगी और उसे basic salary जो हाइक हो जाएगी basic salary बढ़ जाएगी बस लेकिन आपको MR क वहाँ करना है क्योंकि आप focused हो रहे हो तो आपको exposure दाएगा चाहिए उस focused वाले चीज़ों में तो इसलिए कोशिश करो कि जहाँ faculties अच्छी हो और जहाँ पर content अच्छा हो मतलब कि जहाँ पर पढ़ाई अच्छी होती हो जहाँ पर exposure अच्छा मिले आप उस college में जाओ भले ही चाहे उसका नाम हो और चाहे नहीं हो लेकिन जब आप MBA सुइच करते हो आपको MBA की तरफ जाना है तो आपको ये ध्यान रखना है कि MBA में आपको branded college की तरफ जाना है जहाँ पर उस college का नाम हो जहाँ पर उसका सिक्का चलता हो market के अंदर क्योंकि जो recruiters होते हैं जो आपको job देने आते हैं placement में या आप जब job के लिए apply करते हो interview के लिए जाते हो तो वहाँ पर आपको सबसे पहले college का name देखना पसंद करते हैं और वो उसका brand देखना पसंद करते हैं कि इसका नाम कितना है इस college का ठीक है तो आपको MBA करते वगद ये ध्यान रखना है कि आप जब MBA चूज कर रहे हो तो आपको branded college की तरफ जाना है priority आपकी वो रहनी चाहिए जब आप MR को चूज कर रहे हो तो आप ज़्यादा salary की तरफ मत जाओ academically सोचो और थोड़ा focused हो जाओ लेकिन साथी साथ आपको faculties का सोच रहे है और exposure ज़्यादा मिलना चाहिए college के अंदर वो आपको ध्यान रखना है और जब आप BR से पैसे ज़्यादा कमाने की सोचते हो तब आपको इस बात का ज़रूर से ध्यान रखना है कि आपको BIM industry या parametric design की तरफ जाना है तो आपको initially salary की जब बहुत अच्छी मिल जाएगी initially मतलब स्टार्टिंग salary आपको बहुत अच्छी मिल जाएगी और इससे क्या है आप बाहर abroad में भी जाके काम कर सकते हो फिर वहाँ पर आपके salary डबल हो जाती है डबल ट्रिपल वहाँ पर एक opportunity ज़ादा है अगर आप parametric design या फिर आप BIM industry की बात करते हो तो वहाँ पर ज़ादा है BIM की particular आपको वीडियोस देखनी है तो पूरी series बना रखे है मैंने already पाच वीडियोस के अंदर मैंने बना रखे है उनका link जो मैं आपको नीचे discussion में देदूँगा वो जाके check out कर सकते हो लेकिन ये आपको याद रखना है कि अगर आप confused हो MR और MBA में तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपको broader सोचना है broader exposure चाहिए आप business minded, business like minded person हो तो आप जरूर से MBA चूज करो और अगर तो थोड़ा से focused हो architecture के अंदर ही आपको थोड़ा और मज़ा आ रहा है और थोड़ा सा अंदर और play करना है उसके बाद आपको serve करना है अपना firm खोल के उसके बाद MR करो ताकि आपको ये पता रहे कि आपको किस field में MR करना है क्योंकि generally students क्या करते हैं गल्दी करते हैं कि वो BR करने के फॉरण बाद ही MR कर लेते हैं सिर्फ उनके अपने thoughts से कि हाँ ये course अच्छा रहेगा तो वो एक particular specialization लेके जल्दी से MR कर लेते हैं वो चीज़ मत कीजिए आप थोड़ा सा play कीजिए better way में ताकि आपका future अच्छा बनी अगर आप आज ही इतनी जल्दी जल्दी और हरबड़ी में decision ले लोगे सिर्फ आपके thoughts से without any exposure तब might be possible आगे जाके आप थोड़े mess up हो जाओ तो I hope so कि आपको इस video से clarity मिली होगी कि आपको किस तरीके से अगर आपको earning potential देखने तो कहा जाना है अगर आपको business potential देखना है तो आपको कहा जाना है और अगर आपको focus potential देखना है specialization potential देना है तो आपको कहा जाना है वीडियो गर आपको अच्छी लगी हो, समझ में आइई हो, तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर सकते हो और अगर आपको कोई doubt हो, तो आप comment करके जरूर पूछ सकते हो comment में अगर आपको reply नहीं मिले, तो आप कोशिश कीजिए, कि आप मेरे पॉप आख design साइन्स जो मेरा इंस्टाग्राम आईडी है वहाँ पर आप मेरे को जो है मैसेज करके आप पूछ सकते हैं लेकिन प्रायोटी आप यह रखे कि आप कमेंट करके पूछिए क्योंकि कमेंट मेरे जनरली नॉटिफिकेशन में आ जाता है मैं वहाँ पर रिप्लाइ कर देता हू तेंक यू